Hello friends, I am Sunisht and you are watching Indian Engineer. Welcome to twenty twenty दो स्माइली के साथ, ठीक है। देखो आज थोड़ा पढ़ाई वढ़ाई थोड़ा सा है, आज हमारा tech टॉक करते हैं थोड़ा सा। आज हमारे प्यारे Asus Zenfone Max Pro M one का रिव्यू करेंगे। यार बहुत प्यारा फ़ोन है ये, एक साल हो गया। अगर आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हो तो आपने देखा होगा, मैंने एक साल पहले कभी स्टोरी डाली थी, मेरे को भी नहीं याद कि एक साल आज के आज के दिन, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में से मैंने परचेज़ किया था, करीब ये ट्वेल्व ट्वेल्व थाउजेंड के करीब में मैंने परचेज़ किया था। Four G B RAM and sixty four G B का वेरिएंट है ये। ये काफ़ी अब ठीक है, अच्छा फ़ोन है मेरे लिए। तो हम इसकी थोड़ी सा रिव्यू करेंगे। इसका डब्बा देखते हैं। ये रहा डब्बा, सॉरी ऐसे है ये डब्बा। पैकेजिंग ठीक ठाक है यार। अब पैकेज क्या दिखाऊँ आप ओल्ड फ़ोन की। ये रहा डब्बा, ऐसे साइड करते हैं, ठीक है। इसमें एक हमें मिलता है एक एक जो नॉर्मल हमारा ट्रांसपेरेंट कवर होता है, we had photo, अच्छी खासी फ़ोटो खींच देता है, ठीक है। अब अब बच्चा इसमें जो सबसे प्यारी एसेसरी लगती है मेरे को, अब इस सब कोई काम का नहीं है, हमारा मैक्स बॉक्स। यार मैक्स बॉक्स जो है ये करीब ऐसे कुछ फोल्ड होता था, काफ़ी ठीक है, अच्छा सा है, ठीक ठाक बिल्ड क्वालिटी है इसकी। ये वैसे तो गत्ते का ही है और दो मैग्नेटिक हैं जो इसको लॉक कर लेते हैं। आवाज़ देखो कितनी प्यारी आती है इसकी, ठीक है। अब इसमें हमारा फ़ोन माउंट हो जाता है। ये करीब ट्वेंटी थर्टी परसेंट हमारी माइक की ऑडियो बनाता है। ये नॉर्मल वॉइस करते हैं, हमारा फुल पे है, ठीक है। अब इसे प्ले करते हैं, ट्वेंटी थर्टी परसेंट निकालते हैं, आवाज़ बढ़ा देता है हमारी, ठीक ठाक है यार। एक अच्छी एक्सरसाइज लगी और एक कुछ यूनिक सा भी किसी फ़ोन से अगर कि किसी में नहीं मिलता मेरे ख्याल से। तो अब इसे भी रखते हैं साइड में, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। जिसका बैक कैमरा है थर्टीन प्लस फाइव के कॉम्बिनेशन में है, दूसरा सिक्स जी बी वाला वेरिएंट आता है सिक्सटीन प्लस फाइव के के कॉम्बिनेशन में आता है। दूसरा सेल्फी कैमरा है वो एट मेगापिक्सल है, लेकिन निहायती बकवास, दिल से कह रहा हूँ, निहायती बकवास। इसकी फ़ोटो तो देखने का मन नहीं करता, मतलब खींच दी क्यों खींच दी ऐसी फीलिंग आती है। और बैक कैमरा यार, बैक कैमरे की मैं बुराई नहीं करूँगा, अच्छा खासे फोटो खींच देता है। फोर की रिकॉर्डिंग होती है आपकी, और अगर फुल एच डी में आप रिकॉर्ड करते हो स्टेबिलिटी कभी ही जगह कर देता है भाई ये कैमरा। फोटो एकदम नेचुरल, बिल्कुल लाइटिंग वाइटिंग कंडीशन बिल्कुल सही देता है। अगर आप फिल्टर लगा देते हो तो भाई आपकी फ़ोटो क्या निखर के आती है। कुछ फ़ोन्स होते हैं जिनमें कभी फेशियल हो जाता है, कभी कुछ ही हो जा रहा है, कभी सर्जरी होकर निकल रही है, ऐसी फोटो नहीं, एकदम नेचुरल फोटो खींचेगा। अगर लाइटिंग कंडीशन के साथ बहुत अच्छी खींचे, अगर आपने फिल्टर लगाया तो आपको फिल्टर बहुत निखर के आएगा। आपको ये वाली फोटो देखो, ये मैंने मेट्रो के बाद ट्रेनिंग कर रहा था तब बनवाई, तब फोटो खींची थी, ठीक है। और ऐसी कुछ फोटो अगर आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो करें तो आप सारी फोटो लगभग मैंने इसी फ़ोन से खींची है जो ट्वेंटी नाइनटीन के अंदर होगी, ठीक है। एक साल दो साल पुरानी मत देख लेना। तो इसके प्रोसेसर की बात करते हैं, स्नैपड्रैगन सिक्स थर्टी सिक्स, चौदह नैनोमीटर का प्रोसेसर, भाई अच्छी खासी परफॉर्मेंस देता है। मैंने इसे पबजी में करीब ले रखी हैं पैंतालीस से पचास फ्रेम रेट के करीब ले रखी हैं। लैग तो बहुत ही कम मारता है और पिन आपके करीब पचहत्तर से सौ तक चली जाती है। अगर आपका अच्छा खासा, मैं जियो का नेटवर्क यूज़ करता हूँ तो अच्छा खासा मेरे को नेटवर्क भी प्रोवाइड कर देता है ये फ़ोन। और और क्या बात करें, पबजी में आपको एच डी मतलब एच डी अच्छी खासी H D display, H D तक क्या बोलते हैं हमें प्रोवाइड कर देता है जो हमारा क्वालिटी होती है। और इसकी जो डिस्प्ले है, इसकी डिस्प्ले है फुल एच डी प्लस की डिस्प्ले, मतलब डिस्प्ले तो जहर है, डिस्प्ले के बारे में मेरे को कभी शिकायत नहीं, कभी धूप में यूज़ कर रहा हूँ, कभी आउटसाइड में, इंडोर में, तो कभी शिकायत नहीं। काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है यार, अगर इसे फुल अगर ब्राइटनेस लो भी कर दो ना तब पर भी ये अच्छी खासी ब्राइट रहती है। मेटेलिक बॉडी, लेकिन जो हमारा ये साइड है ये हमारे प्लास्टिक से है, तो हल्का हल्का कहीं कहीं से घिस गया फ़ोन मेरा, तो हल्का हल्का पेंट निकल गया, लेकिन मेटेलिक के साइड से तो सही है। सेंसर यार, जब सेंसर तो ठीक ठाक है, सेंसर आपका अच्छा खासा रिस्पॉन्स कर देता है, ठीक है। और फेस अनलॉक की बात करें, फेस अनलॉक भी ठीक है, कभी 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 खोलेगा, कभी मतलब अच्छा खासा एक सेकंड में ये रहा, मतलब एक दो सेकंड लेता है, लेकिन फास्ट नहीं है, फिंगर से तो स्लो ही है, तीन चार टाइम स्लो है। और अब इसके इसमें सिम ट्रे सिम ट्रे हमारी दो नैनो सिम रखती है, एक डेडिकेटेड के लिए हमारा माइक्रो एस डी के लिए स्लॉट दे रखा है, जो मेरे ख्याल जब मैंने इसका डिस्क्रिप्शन पढ़ा था तो इसमें क्या बोलते हैं वन टेराबाइट तक की मेमोरी कार्ड सपोर्ट कर सकती है, लेकिन आज तक मैंने कभी ख़रीदी नहीं तो सपोर्ट करके क्या बताऊँ, ठीक है। अब इसकी बैटरी की बात करते हैं। बैटरी भाई कल ही जहर है, बैटरी ने कभी मेरे को कभी नहीं धोखा दिया। इससे मैंने दस घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम ले रखा है, सोच सकते हो दस घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम। इसमें मैंने पबजी भी खेली थी, एक्सेल भी यूज़ किया था और काफ़ी सारे काम किए थे। वो दिन बहुत गालियाँ खाया था, ठीक है, ऐसी बात नहीं है, मजाक कर रहा था। और मतलब आप अगर हैवी यूज़र हो तो आपको ये पर डे अगर हैवी दस से बारह घंटे फ़ोन यूज़ करते हैं ना, आपको शिकायत नहीं करेगा। तब पर भी मेरी कुछ परसेंट बैटरी बच रखी थी। अगर आप नॉर्मल यूज़र हो यार, नॉर्मल यूज़ करते हो तो आपका दो दिन बैटरी कहीं नहीं गई यार, नॉर्मल यूज़ में ना दो दिन बैटरी आपकी इज्जत से निकल जाएगी। और वेट की बात करते हैं, ये वन एटी टू ग्राम्स का है, फेंक के मार सकते हो लेकिन मारना मत, <laughs> फ़ोन तुम्हारा ही है, ठीक है। और भाई इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं, हमें एंड्रॉयड मतलब एंड्रॉयड वन पे मिलता है। तो यार इसका कोई बग्स वग्स नहीं है, जो फालतू के ऐप वैप नहीं होते हैं, कोई ऐप इसकी नहीं मारती आपकी। और रही बात, मेरे को नाइन जब मैंने इसे परचेज़ किया था, मेरे को एंड्रॉयड पाई एंड्रॉयड ओरियो में परचेज़ किया था, उसके एक दो मंथ के बाद मेरे को एंड्रॉयड पाई का अपडेट आ गया था, अभी तक पाई चल रहा है। और अपडेट की बात रही तो जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे को तीन चार अपडेट तो मिल चुके हैं। और मेनली कोई बग्स नहीं आते, हल्के फुल्के बग्स आते हैं तो वो सारे सही हो जाते हैं, क्योंकि हम और इसमें डुअल वोल्टी सपोर्ट है, मैंने दो जियो की सिम लगाई है, ध्यान चल रही थी, ठीक है।
अब इसमें कुछ बची खुची बातें, हमारा चार्जिंग पोर्ट है जो मैं फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन मेरे को कभी नीड नहीं हुई फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करने की, क्योंकि बहुत अच्छा बैकअप बैकअप दे देता था। तो मैंने रात रात के टाइम में चार्जिंग लगाता हूँ तो रात में हो जाता है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आती। और हमारा थ्री पॉइंट फाइव प्यारा सा जैक, ऑडियो लाउड है, मतलब अगर मैं लैपटॉप का स्पीकर बता दूँ तो टक्कर दे देता है, ये अच्छी खासी टक्कर दे देता है। और मैक्स बॉक्स तो हमारा अलग लेवल पर जाएगा। और इसकी कुछ बात करें यार, कमी की बात लगी, कमी तो मेरे को बस इसके फ्रंट कैमरे में लगी है, ठीक है, और और सब कुछ तो मैं मस्त लगा है यार। इस पर अगर आप इस टाइम में कोई परचेज़ करते हो तो इस टाइम में बहुत सारे आपको को ऑप्शन अवेलेबल है इस टाइम पे, आपके रियलमी के, रेडमी के बहुत सारे रहे हैं। ये अगर दस हज़ार के नीचे, अगर इस टाइम पे इसका मैंने लास्ट टाइम देखा था इस मॉडल का नाइन थाउजेंड के करीब का था, अगर नाइन थाउजेंड एट थाउजेंड में अगर ये फ़ोन लेते हो तो आपको ना पैसे वेस्ट नहीं जाएंगे, आपको अच्छी खासी डिसेंट परफॉर्मेंस मिलती है। तो भाई ये फ़ोन मेरे दिल के बहुत करीब है, मतलब एक ही फ़ोन है तो दिल के करीब रहेगा, ठीक है। इसे मैंने बहुत यूज़ किया, मतलब इसे मैंने समझ लो जिसमें जान सब झोंक के इस्तेमाल किया है। और यही है मेरे इस फ़ोन के बारे में एक साल के विचार। और welcome to twenty twenty. आपको मेरा मेरे दिल से आपके सारी मनोकामनाएं पूरी हों जो भी आपने इस twenty twenty में मांग रखी है। और हमें भी थोड़ा प्यार सपोर्ट दीजिए कि हम भी पहुँचे यार, कुछ उखाड़ें यूट्यूब पे, मतलब हो हाँ ये हो आपने अभी तक तो बहुत प्यार सपोर्ट दिया है यार, दिल खुश हो गया, रोना नहीं आ रहा, जुकाम सा हो रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अगर आपको इंस्टाग्राम पे करना है, इंस्टाग्राम का लिंक है, फोटो देख के यार कैसे खींची थी इस फोन ने, ठीक है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर अच्छा लगे तो शेयर भी कर देना, ठीक है। तो thanks for watching.